हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में आपको resources and development chapter को स्टार्ट करने वाला हूँ। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल चीज़, पहले हमें जानना है resources क्या होते हैं। देखो हमारे एनवायरनमेंट में हर वो चीज़ें जिससे हम अपनी नीड को सेटिस्फाई कर सकते हैं और वो टेक्नोलॉजिकली एसेसिबल हो, मतलब हम उसे एक्सट्रैक्ट करने के लिए, उसे यूज़ करने के लिए जो भी टेक्नोलॉजी चाहिए, हमारे पास वो टेक्नोलॉजी हो जिससे हम उसे यूज़ कर पाएँ, और वो इकोनॉमिकली फिजिबल हो, मतलब हमारे पास इतनी कैपेसिटी हो कि हम उसे अफोर्ड कर पाएँ उस रिसोर्स को, और कल्चरली एक्सेप्टेबल हो। कल्चरली एक्सेप्टेबल का मतलब होता है कि भाई हम उसे रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, हम बोल रहे हैं कि हाँ वो रिसोर्स है, उन सभी चीज़ों को हम लोग रिसोर्स बोलेंगे। तो हर चीज़ हमारे एनवायरनमेंट में, चाहे वो पानी हो चाहे कुछ भी हो, अब पानी को लिए कोई क्या टेक्नोलॉजी चाहिए यार, पानी तो पड़ा है, मैंने उठा के पी लिया, मेरी रिक्वायर्ड थी, मेरी नीड थी, मेरी नीड सेटिस्फाई हो गई, वो रिसोर्स है, सिंपल सी बात। तो ये नेचुरल रिसोर्स हुआ, पानी नेचुरल है। तो ऐसे रिसोर्सेज के लिए टेक्नोलॉजी की कोई रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती है, इन सबको टेक्नोलॉजी को मारो गोली। Everything in our environment that can be used to satisfy our need which is technologically accessible, economically feasible और कल्चरली एक्सेप्टेबल, उसे हम रिसोर्स बोलेंगे। रिसोर्सेज कई टाइप के होते हैं, नेचुरल रिसोर्सेज होता है, ठीक है, ह्यूमन, ह्यूमन बहुत बड़ा रिसोर्स है जी, ह्यूमन ही तो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके रिसोर्सेज, मैन मेड रिसोर्सेज बना देता है, बहुत कुछ बना देता है। तो भाई ह्यूमन बहुत बड़ा रिसोर्स है, एक बात जान जाओ, क्योंकि ह्यूमन भी बहुत सारी नीड्स को सेटिस्फाई करता है, ठीक है। ह्यूमन बहुत सारी नीड्स को, वो बायोलॉजिकल प्रोसेस हो गया, चाहे वो रिप्रोडक्शन हो गया, चाहे वो ग्रोथ मेंटेनेंस हो गया, हर तरह की चीज़ों में, बहुत सारी चीज़ों में ह्यूमन बहुत बड़ा योगदान देता है, इसलिए ह्यूमन बहुत ही बड़ा रिसोर्स है। और एक होता है ह्यूमन मेड रिसोर्स, जैसे स्टील, बिल्डिंग, ये सब क्या है, ये सब नेचर में थोड़ी मिलती है, ये सब ह्यूमन ने अपनी टेक्नोलॉजी के थ्रू जनरेट किया है, ठीक है। तो मैक्सिमम टेक्नोलॉजी वहीं लगती है ह्यूमन मेड रिसोर्सेज में। अच्छा, बहुत हो गया बकवास, अब बढ़ते हैं आगे। ये जो नेचुरल रिसोर्सेज है ना, इन नेचुरल रिसोर्सेज को कई सारे बेसिस पर डिवाइड किया गया है। अच्छा, पहले बात करते हैं, डिवाइड नहीं आप कह सकते हो क्लासीफाई किया गया है। अगर हम बात करें on the basis of origin की, ओरिजिन का मतलब क्या, जनरेट कहाँ से हुआ। तो देखो जब ये ब्रह्मांड आया था ना, तो दो चीजें थी, एक बायोटिक एक अबायोटिक। बायोटिक मतलब क्या, लिविंग बीइंग, और एक होता है अबायोटिक मतलब क्या, जो नॉन लिविंग हो, ठीक है। तो बायोटिक रिसोर्सेज मतलब था ऐसे रिसोर्सेज जो कि बायोस्फीयर से मिला, जैसे human being, flora fauna. Flora मतलब क्या यार, फ्लोरा फोना का मतलब है पेड़ पौधे, जानवर, इन सभी चीज़ों से, ये सब क्या है, ये सब रिसोर्स है, या ये सब रिसोर्स है। जानवर भी रिसोर्स है, पेड़ पौधे भी रिसोर्स है। पेड़ पौधे को खा के हम अपने आप को सेटिस्फाई करते हैं, जानवर पेड़ पौधे को खा के सेटिस्फाई करते हैं, जब जानवर मर जाता है तो उन्हें दूसरे कीड़े खा के सेटिस्फाई करते हैं अपने आप को। ये सब रिसोर्स है, हर वो चीज़ जो कि आपकी नीड को सेटिस्फाई करे वो रिसोर्स है, ठीक है। तो बायोटिक में हम जनरली लिविंग बीइंग को लेते हैं, भले ही वो मर गया हो तो भी हम उसे बायोटिक ही बोलेंगे, ठीक है, क्योंकि उसमें कीटाणु है, हर चीज़ लिविंग है एक तरीके से वो। अच्छा, कोल एंड पेट्रोलियम को क्या बोले सर, बायोटिक या अबायोटिक? देखो कोल एंड पेट्रोलियम जो है ना वो बायोटिक में आएगा, क्यों? क्योंकि वो भी लिविंग बीइंग की वजह से ही बना है, वो सब जो जिंदा हम जब मर जाते हैं तो हम ज़मीन के अंदर गाड़ दिए जाते हैं, दफन किसी तरीके से ख़त्म हो जाते हैं, तो जो अंदर है ना, ज़मीन के अंदर एक ऐसा माहौल बनता है जिससे कोल पेट्रोलियम बन जाता है। तो ये सब चीज़ें कोल एंड पेट्रोलियम भी जो है ना, ये बायोटिक रिसोर्सेज हैं, क्योंकि लाइफ फॉर्म जब डिके होता है ना तो उसी की मदद से ये बनता है, इसलिए ये भी क्या है, बायोटिक। अब आते हैं अबायोटिक, या फिर ऐसे रिसोर्सेज जो कि नॉन लिविंग थिंग है, जैसे सॉइल हो गया, रॉक हो गया, मटेरियल हो गया, विंड हो गया, ये सभी चीज़ें क्या हैं, अबायोटिक हैं, ठीक है। तो भाई अब आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करेंगे एग्जॉस्टिबिलिटी के बेसिस पर। एग्जॉस्टिबिलिटी का मतलब क्या होता है, बड़ा ही भौकाली सा टर्म है, इसका मतलब है खत्म होना, एग्जॉस्ट होना, खत्म होना, ठीक है। तो भाई देखो, रिसोर्सेज कुछ ऐसे हैं जो कि खत्म हो जाते हैं और खत्म हो जाएंगे, और एक रिसोर्सेज ऐसा है जो कि बार बार रिन्यू होता रहता है। हवा आ रहा है जा रहा है, आ रहा है जा रहा है, अब हवा थोड़ी खत्म हो जाएगा, आज बह गया खत्म हो गया, ऐसा नहीं होता है ना, ठीक है। और एक होता है नॉन रिन्यूएबल, ऐसे रिसोर्सेज जो एक बार बन चुके हैं और अब वो खत्म हो जाएंगे, ठीक है। तो या तो भाई उनको रिसाइकल कर लो, या तो नहीं रिसाइकल करोगे तो खत्म ही हो जाएगा, ठीक। तो पहली बात बात करते हैं रिन्यूएबल रिसोर्सेज की। रिन्यूएबल मतलब दोबारा से वो न्यू, न्यू मतलब क्या, दोबारा से नया बनने लायक है, उसे बोलते हैं रिन्यूएबल रिसोर्सेज। ऐसे रिसोर्सेज जिन्हें हम रिन्यू कर सकते हैं, दोबारा से प्रोड्यूस कर सकते हैं किसी फिजिकल, केमिकल या मैकेनिकल प्रोसेस के थ्रू, उसे बोलते हैं रिन्यूएबल रिसोर्सेज। इससे हम रिप्लेनिशेबल रिसोर्सेज भी बोलते हैं, जैसे सोलर एनर्जी, अरे दोबारा क्रिएट हो सकता है ना, कैसे सर, हमने सोलर प्लेट लगाए, आज सूरज की रोशनी आ रही है, आज मेरा घर का बिजली जल रहा है, अच्छा रात हो गया, फिर अगले दिन सुबह हुई, फिर से रेडिएशंस आ रहे हैं। तो ये सब क्या है, ये सब चलता रहेगा, ये सब खत्म नहीं होगा, ये रिन्यू होता रहता है, होता रहता है, ठीक है। तो इसे बोलते क्या, रिन्यूएबल रिसोर्सेज। अब आता है एक नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज, ऐसे रिसोर्सेज जो कि लंबे जियोलॉजिकल टाइम पीरियड की मदद से बने हैं और वो रिन्यू नहीं हो सकते, उन्हें बोलते हैं हम नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज। जैसे मिनरल्स, मेटल्स, फॉसिल फ्यूल्स, जैसे कोल, ये सब क्या है, ये सब नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं क्योंकि ये रिन्यू नहीं हो सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब मैं बात करता हूँ जरा रिन्यूएबल के अंदर, जरा देखना रिन्यूएबल के अंदर आता है दो पॉइंट, एक होता है फ्लो और कॉन्टिन्यूस रिसोर्सेज और एक होता है बायोलॉजिकल रिसोर्सेज। दोबारा सुनो, रिन्यूएबल रिसोर्सेज को हमने फिर से डिवाइड किया है दो पार्ट में, एक होता है फ्लो और कॉन्टिन्यूस और एक होता है बायोलॉजिकल। जो फ्लो और कॉन्टिन्यूस है ये ऐसे रिसोर्सेज है ना जो कि अभी तुमने यूज़ किया और वो तुरंत रिप्लेनिश हो जाता है, मतलब तुरंत वो रिन्यू हो जाता है, एक ही टाइम पर दोनों काम होता है, इधर आप यूज़ करो उधर वो प्रोड्यूस हो रहा है, इधर आप यूज़ करो उधर वो प्रोड्यूस हो रहा है, और वो एक लोकेशन पर कभी भी नहीं रुकता, वो मूव करता रहता है। क्यों? क्योंकि नेचुरल एक्शन की वजह से मूव करता रहता है। अभी जो सूरज की किरणें आ रही हैं वो एक जगह रुकी थोड़ी हैं, अगर रुक जाएंगे तो आप देख ही नहीं पाओगे, ठीक है। तो वो जो किरणें वो आ रही हैं, जा रही हैं, आ रही हैं, जा रही हैं, तो क्या हो रहा है, एक ही वक्त मूव कर रहा है, आप यूज़ कर रहे हो उसे और वो मूव कर रहा है, इसलिए हम इसे बोलते हैं क्या, फ्लो और कॉन्टिन्यूस रिसोर्सेज, ठीक है। एक बार आप यूज़ कर रहे हो और फिर वो तुरंत रिन्यू होता जा रहा है, नया आते जा रहा है। और एक होता है बायोलॉजिकल रिसोर्सेज। बायोलॉजिकल रिसोर्सेज ऐसे रिसोर्सेज होते हैं जो कि हर लिविंग बीइंग चाहे वो इंसान हो, हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए रिक्वायर्ड है ताकि वो अपना नॉर्मल ग्रोथ मेंटेन कर सके और वो रिप्रोडक्शन कर सके। ह्यूमन बीइंग भी बायोलॉजिकल रिसोर्स है, हर एंगल से, ग्रोथ के लिए, मेंटेनेंस के लिए, रिप्रोडक्शन के लिए, हर तरीके से ह्यूमन बीइंग भी क्या है, एक बायोलॉजिकल रिसोर्स है। इसको भी हमने डिवाइड कर रखा है, नेचुरल वेजिटेशन, ठीक है, जिसे हम फ्लोरा बोलते हैं, और एक होता है वाइल्ड लाइफ जिसे हम फौना बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं नॉन रिन्यूएबल की। देखो नॉन रिन्यूएबल हमने पढ़ तो लिया, लेकिन नॉन रिन्यूएबल के अंदर दो चीज़ें आती हैं, एक आता है रिसाइकलेबल, एक होता है नॉन रिसाइकलेबल। कुछ रिसोर्सेज रिसाइकल हो सकते हैं, कुछ नहीं रिसाइकल हो सकते हैं। जैसे अगर मैं बात करूँ फॉसिल फ्यूल और कोल की, तो ये सब चीज़ें रिसाइकल नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि एक बार आपने यूज़ कर लिया तो वो खत्म हो गया। लेकिन अगर बात करूँ मेटल्स की, तो मेटल हम दोबारा यूज़ कर सकते हैं। जो आप ग्लास फेंक दोगे उसे जाएंगे, पिघलाएंगे, फिर से बनाएंगे और फिर से उसी को बेच देंगे। तो ये मेटल्स मिनरल्स हम रिसाइकल कर सकते हैं, लेकिन फॉसिल फ्यूल्स जो पेट्रोलियम है इनको हम रिसाइकल नहीं कर सकते, क्योंकि एक बार ये बर्न हो गए तो फिर ये दोबारा नहीं मिलेंगे, ठीक है। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। ओनरशिप के बेसिस पर हमने रिसोर्सेज को क्लासीफाई किया है। ओनरशिप के बेसिस पर मतलब ओनरशिप किसके पास उसकी राइट है उसको यूज करने का। देखो, एक है इंडिविजुअल रिसोर्सेज। इंडिविजुअल रिसोर्सेज का मतलब होता है ऐसे रिसोर्सेज जो कि प्राइवेटली कोई एक आदमी का उस पर हक है। जैसे तुम्हारा घर है तो उस पर तुम्हारा हक है, तो वो रिसोर्स किसका है, वो तुम्हारा है, ठीक है। घर किसका है, तुम्हारा है, तो वो प्राइवेट रिसोर्स है, वो इंडिविजुअल रिसोर्स है। क्या बोलोगे, इंडिविजुअल रिसोर्स। क्यों? क्योंकि उसका जो ओनरशिप है वो तुम्हारे हाथों में है, वो उसका ओनरशिप तुम हो, ठीक है। अगला आता है कम्युनिटी ओन्ड रिसोर्सेज। अब ऐसे रिसोर्सेज जो कि कोई एक कम्युनिटी का है, जिस जो कि उस कम्युनिटी का हर एक मेंबर उसे एक्सेस कर सकता है। एक्सेस का मतलब यूज़ कर सकता है। जैसे कोई सोसाइटी है, उसमें पॉन्ड है, उस सोसाइटी में कोई पब्लिक पार्क है, तो उस सोसाइटी के सभी लोग उस पार्क को यूज़ कर सकते हैं। उसे बोलते हैं क्या, कम्युनिटी ओन्ड रिसोर्सेज। मतलब उस कम्युनिटी का है, वो किसी एक पर्सनली एक पर्सन का नहीं है, उस पूरे कम्युनिटी का है वो रिसोर्स, ठीक है। उसका ओनरशिप किसके पास है, कम्युनिटी के पास है। बात करते हैं नेचुरल रिसोर्सेज। ऐसे रिसोर्सेज जो कि नेशन, देश के लिए, नेशन के कंट्रोल में है, उसका ओनरशिप सिर्फ और सिर्फ कंट्री के पास है, उसे बोलते हैं नेचुरल रिसोर्सेज। जैसे कैनल हो गया, कोल माइंस हो गए, ठीक है, रेलवे हो गया, ये सब का ओनरशिप किसके पास है, तो गवर्नमेंट के पास, मतलब कंट्री के पास है। अगर हम आगे बात करें टेरेस्ट्रियल सी, मतलब अप टू 12 नॉटिकल माइल, आप याद कर लेना, कोस्ट जो एरिया होता है, मतलब समुद्र का जो किनारा होता है, वहां से लेके 12 नॉटिकल माइल्स तक की जो दूरी होती है ना समुद्र की, उस पर कंप्लीट वो हमारा ही एरिया होता है, उस पर कोई आपत्ति नहीं कर सकता कि ये किसका है किसका नहीं है, वो पूरा उस देश का होता है। आगे बात करते हैं कि जो इंटरनेशनल resources होते हैं, ऐसे resources जो कि इंटरनेशनल बॉडी, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस के द्वारा यूज़ किया जाता है, उसको यूज़ करने का राइट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस के पास होता है, उसे हम बोलते हैं इंटरनेशनल resources. जैसे ओपन सी, ठीक है, ये क्या है, ये सबके लिए नहीं, मतलब इंटरनेशनल resources हैं, ये इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस के लिए। अगर मैं बात करूँ ओपन सी हो गया, ओपन स्काई हो गया, तो वो सब क्या है, ये सब इंटरनेशनल के लिए है, ठीक है। लेकिन एक बात याद रखना, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन ये क्या होता है, यूएनसी, यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन ने एक लॉ बनाया है जिसमें क्या होता है कि जो भी कंट्री होती है उसके पास एक स्पेशल राइट होता है कि वो resources को निकाल सकता है, resources को यूज़ कर सकता है, एक्सट्रैक्ट कर सकता है, वो मैरीन resources का यूज़ कर सकता है कम से कम 200 न्यूटिकल माइल्स तक अपने कंट्री के कोस्ट से। कोस्ट का मतलब है ना कि यार जहाँ समुद्र चालू होता है और जहाँ ज़मीन ख़त्म होता है, उन दोनों को हम लोग बोलेंगे क्या, उस इलाके को हम लोग बोलेंगे कोस्ट। तो वहाँ से लेके 200 नॉटिकल माइल्स तक ये राइट है कि वो यूज़ कर सकता है। अब भारत की ज़मीन है तो भारत के आगे 200 नॉटिकल माइल्स तक भारत के पास ये राइट है कि वो माइन कर सकता है समुद्र के अंदर अपने काम के लिए, ठीक है, एनर्जी प्रोडक्शन के लिए, किसी भी काम के लिए ये राइट दिया गया है। लेकिन ध्यान रखना, जो हमने ये पढ़ा था क्या, 12 नॉटिकल माइल्स जो कि नेशनल रिसोर्स है, उस पर कोई आपत्ति नहीं कर सकता, वो भारत का ही है। लेकिन ये जो 200 नॉटिकल माइल्स है ना, इसमें क्या है कि 12 तो अपने देश का है, अब 12 के बाद जो है ना, मतलब हमें बस राइट मिला है कि हम उसका यूज़ कर सकते हैं अपने लिए, हमें राइट दिया गया किसके द्वारा, यूएनसी के द्वारा, ठीक है। लेकिन एक मजे की बात तो ये है कि इंडिया के पास एक राइट है मैग्नीज नोड्यूल्स को एक्सट्रैक्ट करने का, और वो जो मैग्नीज नोड्यूल्स है ना, वो हमारे 200 नॉटिकल माइल्स जो कि यूएनसी ने प्रिस्क्राइब किया है, बताया है, उसके बाहर आता है। लेकिन भारत को राइट मिला है कि आप उसके बाहर जाइए, एक्सट्रैक्ट कीजिए, ठीक है। तो एक भारत को एक फ़ायदा मिल गया है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं डेवलपमेंट की बात, sorry, on the basis of status of development, इसके बेसिस पर हम resources को क्लासीफाई करेंगे। जैसे पहला आता है पोटेंशियल रिसोर्स। ये ऐसे resources होते हैं जो कि हमारे पास ज़्यादा क्वांटिटी में है, लेकिन ये भी प्रॉपरली डेवलप्ड नहीं है, उन्हें हम बोलते हैं पोटेंशियल रिसोर्स। लेकिन अभी ये प्रॉपरली डेवलप्ड नहीं हुआ है। जैसे सोलर, विंड एनर्जी, ये सब क्या है, ये बहुत ही पोटेंशियल रिसोर्स है, बहुत ज़्यादा एबंडेंट, मतलब ज़्यादा क्वांटिटी में भारत में है, लेकिन भारत अभी उससे अच्छे तरीके से डेवलप नहीं कर पाया कैसे हम इसे यूज़ करें, तो इसे हम बोलते हैं पोटेंशियल रिसोर्स। अच्छा, अगला आता है एक डेवलप्ड रिसोर्स। ऐसे resources जिन्हें हम जानते हैं, जिनके बारे में हमने पूरा सर्वे कर रखा है, पूरा पता रखा है कि हाँ ये इतना रिसोर्स अवेलेबल है, ये ऐसे है वैसे, पूरी चीज़ हमारे पास पता है, हमारे पास अवेलेबल टेक्नोलॉजी भी है जिससे हम उस रिसोर्स को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, हम उसे यूज़ कर सकते हैं। ऐसे रिसोर्स को बोलते हैं क्या, डेवलप्ड रिसोर्स। जैसे कोल, पेट्रोलियम, ये सब एकदम डेवलप्ड है, हमें पता है यहाँ मिलेगा, इतना मिलेगा, इतना काम यूज़ करना है रोज़ का, और हमें इस तरीके से टेक्नोलॉजी के थ्रू से ये ऐसे ऐसे काम करने हैं, एक्सट्रैक्ट करना है, उसको प्रोसेस करना है, उसे बिजली बनाना है, उसे सबको देना है।
अगला आता है स्टॉक। ऐसे रिसोर्सेज जिनके पास पोटेंशियल है कि वो ह्यूमन को, ह्यूमन की नीड को सेटिस्फाई कर सके, लेकिन जो ह्यूमन है ना उसके बाद वो टेक्निकल नॉलेज नहीं है कि कैसे उसे यूज़ करना है, ठीक है। हमारे पास अभी नॉलेज नहीं है, हमारे पास वो टेक्निकल नॉलेज नहीं है, नो हाउ नहीं है। नो how का मतलब क्या होता है, वो नॉलेज, वो एक्सपर्टीज नहीं है कि हम इसे यूज़ कर पाएँ, ठीक है। अच्छा, अगला आता है रिजर्व। रिजर्व का मतलब होता है ये स्पेसिफिक एक समझ लो ना, ये ऐसे रिसोर्सेज होते हैं जिनकी टेक्नोलॉजी हमारे पास अवेलेबल है कि कैसे इसको यूज़ करना है, नो हाउ जो है ना अवेलेबल है, लेकिन हमने इसको एक्सप्लोरेशन नहीं चालू किया, हमने भी इसको एक्सट्रैक्ट करना नहीं चालू किया है ज़्यादा, उससे हम बोलते हैं रिजर्व। मतलब for example hydel river water जो है ना, रिवर वाटर है, उससे हम लोग हाइडल एनर्जी बना सकते हैं, लेकिन हमने भी चालू नहीं किया, हमें पता है लेकिन हमने चालू नहीं किया है, ठीक है। फॉरेस्ट, फॉरेस्ट जो हमारा जो रिजर्व फॉरेस्ट है ना, ध्यान सुनना, हमें पता है कि कैसे पेड़ को काट के अपने काम के लिए इस्तेमाल करना, लेकिन हमने काटा नहीं, उसको बचा के रखा है, ठीक है। तो ऐसी चीज़ों को हम लोग बोलते हैं रिजर्व। हालांकि ये बहुत ही बेवकूफ़ों वाला एग्जाम्पल था, लेकिन ये एग्जाम्पल आपकी किताब में दिया था, इसलिए मैंने आपको बता दिया। तो दोस्तों इस तरीके से हमारा काफ़ी बड़ा पार्ट खत्म होता है। मिलेंगे अगली वीडियो में।